Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर सेवेंटी, विज्ञान सब्जेक्ट की है बेटा, दसवीं क्लास के बच्चों के लिए इक्कीस तारीख की है। ओके, जिसमें बेटा आज हमारा न्यू चैप्टर स्टार्ट हुआ है हमारा पर्यावरण, और ये आपका मे बी लास्ट चैप्टर है। इसके बाद आपकी रिवीजन स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अब आप सभी को भी इस चैप्टर के बाद बेटा इसकी जो एक दो वर्कशीट आएंगी जितनी भी, उनके बाद अपनी रिवीजन स्टार्ट कर देनी है। ओके, अब आपका पूरा सिलेबस जितना आना है डिलीटेड पोर्शन को छोड़कर वो सारा मतलब वर्कशीट में कंप्लीट हो चुका है। आगे से अब अपना रिवीजन करोगे, आप पेपर की तैयारी करोगे, ठीक है। तो देखो बेटा यहाँ पर आज हम क्या पढ़ेंगे, इसमें टॉपिक अपना पारितंत्र। पारितंत्र क्या होता है? तो किसी क्षेत्र के सभी जीव तथा वातावरण के अजैव कारक संयुक्त रूप से पारितंत्र बनाते हैं, ठीक है। तो पारितंत्र क्या होता है? पारितंत्र वो पूरा वातावरण जिसके अंदर क्या होते हैं, सभी जीव रहते हैं और अजैव घटक, ठीक है, जैसे कि वायु, जल, जमीन, ठीक है, ये सभी चीज़ें उसमें हों और सारे जीव जंतु हों, वो सभी मिलकर वो क्षेत्र क्या क्या कहलाएगा, वो क्षेत्र जहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं संयुक्त रूप से पारितंत्र कहते हैं उसको, ठीक है। अब पारितंत्र के प्रकार क्या है? दो प्रकार का होता है बेटा, प्राकृतिक पारितंत्र और कृत्रिम पारितंत्र। यानी कि देखो बेटा, कुछ तो मनुष्य के द्वारा बनाया जाता है और कुछ प्रकृति में होता ही है। तो पारितंत्र जो प्रकृति में पाया जाता है जैसे कि तालाब, झील, ये सारे पारितंत्र हैं, ठीक है। इनके अंदर खूब खूब सारे पेड़ पौधे होते हैं, खूब इसके अंदर जल भी होता है और इसके अंदर कुछ जीव जंतु भी होते हैं, ठीक है। तो ये सभी मिलकर क्या बनाते हैं, एक पारितंत्र बनाते। आप ये छोटी क्लासेज में पढ़ चुके होंगे, पारितंत्र हर किसी का होता है, ठीक है, जल का, पृथ्वी का, झील का, हर चीज़ का, क्योंकि पर्वत है, पर्वत का भी होगा, क्योंकि पर्वत किसके अंदर आ जाए, पर्वत पे क्या होंगे बेटा, अलग अलग तरीके के जीव जंतु, अलग अलग तरीके के पेड़ पौधे, ये सब चीज़ें रहती हैं, ठीक है। अब कृत्रिम पारितंत्र क्या होता है? मानव निर्मित पारितंत्र को, परितंत्र को क्या बोलते हैं? कृत्रिम परितंत्र कहते हैं, ठीक है। जैसे कि खेत, बाग और एक्वेरियम। एक्वेरियम में बेटा वो सारी चीज़ें डाली जाती हैं, जैसे कि एक समुद्र के अंदर होता है, कोशिश की जाती है बनाने की ताकि उसमें हम छोटी छोटी मछलियों को रख सकें, ठीक है। खेत भी बनाए जाते हैं, बाग बनाए जाते हैं छोटे छोटे जंगल की तरह, जहाँ पर सभी पेड़ पौधे वगैरह होते हैं। तो ये सब क्या है, मनुष्य के द्वारा बनाए गए पारितंत्र हैं, ठीक है, या परितंत्र हैं। अब जो परितंत्र है बेटा, उसके घटक क्या हैं? <coughs> परितंत्र के दो घटक होते हैं, अजैविक घटक और जैविक घटक। अजैविक घटक क्या होते हैं? जिसमें निर्जीव आते हैं, जैसे कि हवा, जल और भूमि, ठीक है। जैविक घटक में पौधे और जानवर, यानी कि जीवित सजीव जो प्राणी होते हैं वो सभी जैविक में आ जाते हैं। अब जैविक के अंदर बेटा उत्पादक होते हैं, आगे भी ये डिवाइड होता है, उत्पादक होते हैं इसके अंदर, उपभोक्ता, कुछ तो जीव उत्पादक होते हैं, कुछ उपभोक्ता होते हैं और कुछ अपघटक होते हैं, ठीक है।
यानी कि उत्पादक बेटा शाकाहारी, ठीक है। अब देखो ये शाकाहारी उपभोक्ता के अंदर आएगा। उत्पादक क्या होते हैं बेटा? पेड़ पौधे उत्पादक कहलाते हैं, क्योंकि क्या होते हैं, पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और औरों के लिए भी भोजन तैयार करते हैं। हम ये पढ़ चुके हैं। सभी का जो एक तरीके से सभी जीव जंतु किस पर निर्भर होते हैं? पौधों पर। तो पौधे उत्पादक कहलाते हैं क्योंकि वो भोजन का निर्माण भी करते हैं और अपना भी पोषण करते हैं। बाकी जितने भी जीव जंतु वो उन पर निर्भर होते हैं, तो उनको बोला जाता है उपभोक्ता, ठीक है। और जो उपभोक्ता हैं उनका जो अपघटन होता है वो अपघटक के द्वारा होता है, ठीक है। अब उपभोक्ता भी कितने चार तरीके के होते हैं बेटा, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी और परजीवी, ठीक है। अब बारी बारी से एक एक टर्म को पढ़ते हैं। अजैविक घटक क्या होती है? सभी निर्जीव घटक जैसे हवा, पानी, भूमि, प्रकाश, तापमान आदि को अजैविक घटक कहा जाता है। जैविक घटक बेटा सभी सजीव घटक जैसे कि पौधे, जानवर, सूक्ष्म जीव आदि जैविक घटक कहलाते हैं, ठीक है। अब पोषण के आधार पर जैविक घटकों को निम्न में बांटा गया है। पोषण के आधार पर जो जैविक घटक है उनको किसमें बांटा गया बेटा? तीन, उत्पादक, उपभोक्ता, ठीक है, और बाकी हम आगे पढ़ेंगे अपघटक। उपभोक्ता क्या है? सभी हरे पौधे व नील हरित शैवाल अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण द्वारा बनाते हैं, अतः इनको क्या बोला जाएगा? उत्पादक। ये उत्पादन करते हैं भोजन का। उपभोक्ता जो इसका भोग करता है, ऐसे जीव जो आने, जो आने भोजन के लिए अपने भोजन आएगा यहाँ पर, ठीक है, अपने भोजन के लिए परोक्ष या अपरोक्ष यानी कि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रूप से उत्पादक पर निर्भर होते हैं। जो भोजन बनाता है उस पर, जैसे कि आपके घर में मम्मी खाना बनाती है तो आप सभी खाते हो, तो घर में क्या बोल देंगे, उत्पादक कौन है? मम्मी, ठीक है, लेकिन खाते सभी हो, ठीक है। अब बेटा बात करते हैं उपभोक्ताओं के निम्न भाग हैं, किन किन में बांटा गया। शाकाहारी जो पौधे खाने वाले जीव जैसे कि बकरी, हिरन जो सिर्फ पौधे खाते हैं। मांसाहारी उपभोक्ता कौन होते हैं? जो मांस खाने वाले जीव जैसे शेर और बाघ। सर्वाहारी ऐसे जीव जो हरे पौधे और मांस दोनों ही खाते हैं, जैसे कि मनुष्य हो गए, कौवा हो गया बेटा वो रोटी भी खाता है और मांस भी खाता है। परजीवी क्या होते हैं? दूसरे के शरीर पर रहकर भोजन प्राप्त करने वाले जीव क्या कहलाते हैं? परजीवी कहलाते हैं, ठीक है, जैसे कि जूं, अमरबेल आदि। उसके बाद बेटा अपघटक वे जीव जो मरे हुए जीव व पौधों को सरल अणुओं में अपघटित कर देते हैं, जैसे जीवाणु आदि, ठीक है, ये अपघटक कहलाते हैं। जो मरे हुए जीव और पौधों को सरल अणुओं में अपघटित कर देते हैं उनको क्या बोलते हैं? जीवाणु, ठीक है। उसके बाद बेटा देखो यहाँ पर हमें दिया गया आहार श्रृंखला। तो आहार श्रृंखला क्या होती है? यह ऐसी श्रृंखला है जिसमें एक जीव दूसरे जीव को भोजन के रूप में खाता है, ठीक है। एक जीव ने, जैसे कि क्या नाम है, आप ऐसे लगा लो बेटा कि हिरन ने क्या खाया, पौधे को खाया हिरन ने, और हिरन को खाया शेर ने। तो ये क्या हो गई, एक श्रृंखला हो गई खाने की। ऐसी श्रृंखला जिसमें एक जीव दूसरे जीवन को भोजन के रूप में खाता है। घास हिरन को हिरन खाता है, हिरन शेर खाता है, ठीक है।
एक आहार श्रृंखला में उन जैविक घटकों को जिनमें ऊर्जा का स्थानांतरण होता है पोषी स्तर कहते हैं। देखो आहार श्रृंखला में उन जैविक घटकों को, ठीक है, जिनमें क्या होता है, ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, वो पोषी स्तर कहलाते हैं, ठीक है। जैसे कि हिरन हो गया, हिरन क्या एक जैविक घटक है, तो इसमें क्या हो रहा है बेटा, इसका जो ऊर्जा है और ये भी जैविक, इसकी ऊर्जा इसमें आ रही है और इसकी ऊर्जा का स्थानांतरण इसमें हो रहा है, तो ये पोषी स्तर कहलाते हैं। अब पोषी स्तर में ऊर्जा का प्रवाह होता कैसे है? ऊर्जा प्रवाह केवल एक ही दिशा में होता है। देखो ऐसा नहीं है कि हिरन से ऊर्जा घास को मिलेगी, नहीं, घास से हिरन को ही ऊर्जा मिलेगी और हिरन से शेर को, शेर शेर से हिरन को कोई ऊर्जा नहीं मिल रही, क्योंकि शेर हिरन, हिरन शेर को थोड़ी खा सकता है या घास हिरन को थोड़ी खा सकती है, ठीक है। तो इसीलिए सिर्फ एक ही दिशा में होता है। हरे पौधे सूर्य से प्राप्त कुल ऊर्जा का केवल एक परसेंट भाग ही भोजन में बदल पाते हैं। तो सूर्य से जितनी ऊर्जा लेते हैं सिर्फ सिर्फ उसका मान लो सौ लेते हैं, तो सौ में से सिर्फ एक ही वो बदल पाते हैं। फिर दस प्रतिशत का नियम क्या है? एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में केवल, यानी कि घास से हिरन में और हिरन से शेर में दस प्रतिशत ऊर्जा का ही प्रवाह हो पाता है। नब्बे प्रतिशत जो ऊर्जा होती है वर्तमान स्तर में जैव प्रक्रम में उपयोग होती है, ठीक है। जैव प्रक्रम जो उनकी प्रोसेस होती है बेटा उसमें उपयोग होती है, सिर्फ दस प्रतिशत ही दूसरे के शरीर में। घास से उसने दस प्रतिशत ली, उस दस प्रतिशत में से दस प्रतिशत शेर के पास गई, ठीक है। तो ऐसे हर बार घटती चली जाती है एक स्तर से दूसरे स्तर में, क्योंकि मान लो इसके पास सौ थी घास के, तो इसने इसका दस प्रतिशत लिया, यानी कि दस ही आई। अब इसका भी दस प्रतिशत लेगी शेर के पास, यानी कि एक प्रतिशत ऊर्जा जाएगी। देखो इसका दस प्रतिशत दस और इसका दस प्रतिशत एक परसेंट आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ऊर्जा घटती चली जाती है। अब ऊर्जा का ह्रास, ऊर्जा ह्रास के कारण आहार श्रृंखला में तीन या चार पोषी स्तर होते हैं, ठीक है। कौन कौन से बेटा, देखो ये दिए हुए हैं आपको कि वन मिनट, देखो पहला उत्पादक पौधे हो गए, फिर दूसरा प्राथमिक उपभोक्ता, ऐसे ही जाती है श्रृंखला ऊपर की तरफ, ऊर्जा प्रवाह की दिशा ऐसे ही होती है। प्राथमिक यानी प्रथम पर जो होता है जैसे हिरन, फिर द्वितीय स्तर पर जैसे शेर, फिर शेर मर जाए या कुछ भी हो जाए बेटा तो उसको कौन खाते हैं, अपघटक, ठीक है, जो क्या करते हैं मरे हुए जीवों को खाते हैं, तो ये तृतीय स्तर हो गया। इस तरीके से स्तर ऊपर बढ़ते हैं और ऊर्जा ऐसे स्थानांतरित होती है। अब जैव आवर्धन क्या होता है बेटा, देखो आहार श्रृंखला में हानिकारक रसायनों की मात्रा एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में जाने पर बढ़ती है। देखो ऊर्जा तो घटती है, इससे इसमें जाएगी, इस स्तर से इसमें जाएगी तो ये ऊर्जा घटेगी, लेकिन हानिकारक जो रसायन है वो बढ़ते जाएंगे। क्यों? क्योंकि बेटा देखो पौधों में जो हानिकारक रसायन थे वो इसमें गए, लेकिन इसमें खुद के भी तो कुछ हानिकारक रसायन होंगे, तो ये सारे मिलकर इसमें जाएंगे। अब इसके अंदर भी अपने कुछ होंगे तो तीसरे में और ज़्यादा हो जाएंगे, तो इसे क्या बोलते हैं, जैव आवर्धन। ऐसे रसायनों की मात्रा सबसे अधिक मानवों में होती है और ऐसे रसायन सबसे अधिक किस में पाए जाते हैं, मानव के अंदर, क्योंकि मानव प्रत्येक आहार श्रृंखला के शीर्ष पर होता है, यानी कि मानव ऐसा है जो हर चीज़ को खाता है।
ठीक है, मानव हर एक श्रृंखला के शीर्ष पर होता है, मानव को कोई नहीं खाता है, ठीक है। मानव सभी चीज़ को खाता है तो सभी जीव जंतुओं के जितने भी रसायन होंगे हानिकारक वो मनुष्य में आएंगे, तो इसीलिए सबसे अधिक किस में होते हैं ये रसायन, मानव में। इसीलिए बीमारी की सबसे ज़्यादा जो क्या नाम है कह लो आप प्रोबेबिलिटी या संभावना होती है वो मनुष्य में होती है, क्योंकि वो हर चीज़ को खाता है। और आप देख भी रहे हो कोविड नाइन्टीन ये किस तरीके से फैला था, तो मनुष्य में ज़्यादातर बीमारी इसी वजह से होती है। ओके, अब बेटा हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट देखो क्या है, यदि उत्पादक स्तर पर दस हज़ार जूल ऊर्जा है तो प्रथम पोषी स्तर पर कितनी ऊर्जा होगी। देखो उत्पादक स्तर पर दस हज़ार जूल है, ठीक है, तो इस जूल का दस प्रतिशत किस में होगी, पहले स्तर पर, तो इसका दस प्रतिशत कितना होगा बेटा, ऐसे कर लो, दस को सौ से डिवाइड करो, ठीक है, तो इससे ये कट गया और इससे ये कट गया, यानी कि हज़ार जूल। इतनी ऊर्जा प्रथम स्तर पर होगी। आप लिखोगे कि यदि उत्पादक स्तर पर दस हज़ार जूल ऊर्जा है तो प्रथम पोषी स्तर पर ऊर्जा, प्रथम पोषी स्तर पर हज़ार जूल ऊर्जा होगी, आप ये लिखोगे, ठीक है। ओके, अब बोला है नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, तालाब और जंगल में आहार श्रृंखला बनाओ। तो तालाब और जंगल में आहार श्रृंखला क्या होगी बेटा, देखो मैं बताती हूँ आपको, वही बना के दिखानी है, वन मिनट, ये आपको अपनी बुक में भी मिल जाएगी, ठीक है। तो आपको इस तरीके से बेटा देखो, ये आपकी क्या है, जंगल में, ठीक है, जंगल में सबसे पहले पेड़ पौधे हैं, पेड़ पौधों को हिरन ने खाया और हिरन को शेर ने खाया, नाम भी लिख दोगे आप, ये जंगल में है। फिर तालाब में बेटा, तालाब में ये पौधे हैं, पौधों को इन्होंने खाया, ठीक है, किसने, बिच्छू ने, और बिच्छू को किसने खाया, मछली ने, और मछली को किसने खाया, ये बत्तख ने या हंस ने, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर इनके नेम लिख दोगे और ये श्रृंखलाएं लिख दोगे। ये वाली नहीं बनानी है, ठीक है, क्योंकि आपको ज़मीन की नहीं बताई गई है, आपको क्या बोला गया है, वन की, ठीक है, और ये होती है घास की, और ये वाली बेटा तालाब की है। ओके, तो ये बेटा आपकी आज की वर्कशीट थी, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.